दुनिया में भविष्यवाणियों को लेकर कई बातें की जाती हैं। जब बात भविष्यवक्ताओं की होती है, ऐसे में फेमस वैज्ञानिक Stephen Hawking को कैसे भूला जा सकता है। Stephen Hawking का जन्म 8 जनवरी 1942 में इंग्लैंड में हुआ था। वो एक वैज्ञानिक और प्रसिद्ध खगोल भौतिकविद थे। उन्होंने अपने रिसर्च का ज़्यादातर टाइम ब्लैक होल और स्पेस टाइम के सिद्धांतों पर शोध में बिताया। Stephen Hawking ने 6 महत्वपूर्ण खोज की। थ्योरी ऑफ सिंगुलैरिटी जो 1970 में हुई, ब्लैक होल का सिद्धांत जो 1971 से 74 के बीच हुआ, कॉस्मिक इन्फ्लेक्शन थ्योरी जो 1982 में आई, यूनिवर्स का वेव फंक्शन पर मॉडल जो 1983 में हुआ, a brief history of time जो 1988 में हुआ, इसकी उनकी एक किताब भी प्रकाशित हुई थी। Stephen Hawking की ब्रह्मांड विज्ञान पर आधारित टॉप डाउन थ्योरी जो 2006 में आई। इसके अलावा Stephen Hawking की कई भविष्यवाणियां भी हैं जो किसी के भी रोंगटे खड़ी कर सकती है। Stephen Hawking ने भविष्यवाणी की थी कि पृथ्वी आग का गोला बन जाएगी। Stephen Hawking के अनुसार 600 साल के अंदर पृथ्वी आग का गोला बन जाएगी, क्योंकि अत्यधिक जनसंख्या होने की वजह से धरती पर ऊर्जा की खपत बहुत ज़्यादा हो जाएगी। इससे धरती का तापमान असीमित रूप से बढ़ेगा और धरती गर्म होकर लाल हो जाएगी। प्रोफेसर हॉकिंग ने धरती पर मनुष्य की जगह रोबोट के कब्जे के खतरे की आशंका भी जताई थी। उनके अनुसार अगर आने वाले साल में रोबोट तकनीक खुद एक स्वचालित सभ्यता बनकर मनुष्य की प्रजाति पर अपना आधिपत्य स्थापित कर लेगी। स्टीफन ने यह भी भविष्यवाणी की थी कि हमारा अंत मानवीय आक्रामकता और दुनिया पर राज करने की जिद की वजह से होगा। इसके लिए परमाणु हथियारों का इस्तेमाल किया जाएगा, जिससे सामूहिक विनाश होगा। प्रोफेसर हॉकिंग ने कहा कि हमें तकनीकी विकास और क्षमता को परिपूर्ण बढ़ाते हुए दूसरे ग्रह पर जीवन बसाना होगा। अगर ऐसा नहीं किया गया तो जलवायु परिवर्तन, अत्यधिक जनसंख्या और हमारे विनाशकारी कृत्यों की वजह से मानव सभ्यता का नाश हो जाएगा। Stephen Hawking ने भविष्यवाणी की थी कि आने वाले समय में पृथ्वी का तापमान शुक्र ग्रह के तापमान जितना हो जाएगा और यहाँ पर एसिड रेन हो सकती है। पृथ्वी का तापमान 250 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच सकता है, जो मानव सभ्यता सहन नहीं कर सकती। तो सोचिए, अगर सूर्य का तापमान बढ़ा तो धरती का क्या होगा? मशीनों पर निर्भर रहने वाला इंसान मशीन का ही गुलाम बन गया तो क्या होगा? परमाणु हथियारों से देश लड़ने लगे तो क्या होगा? जलवायु परिवर्तन विनाशकारी रूप में सामने आ गया तो क्या होगा? तापमान बढ़ने की वजह से धरती का हाल भी शुक्र ग्रह जैसा हुआ तो क्या होगा? इनमें से एक भी भविष्यवाणी अगर सच होती है तो वो हमें सीधा विनाश की ओर ले जाएगी। Stephen Hawking की भविष्यवाणियां सोचने में ही भयावह है। अगर ये सच हुई तो क्या दिन दिखाएंगी।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.